प्रेजेंटिंग सिविल गुरुजी एप एपलेबल इन गूगल प्लेश्टोर डाउनलोड नाव तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एपॉक्सी कंपाउंड के बारे में कि एपॉक्सी कंपाउंड होता क्या है इसके क्या-क्या एडवांटेजिस होते हैं और इसके क्या-क्या डिसएडवांटेजिस होते हैं कितने प्रकार के एपॉक्सी कंपाउंड पाए जाते हैं और इसका कंस्रक्शन इंडस्ट्री में किस तरीके से यूज होता है आज के वीडियो में हम completely जानेंगे epoxy compound के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो Hello engineers, welcome to the world of civil guru जी मैं engineer विवेक कुमार पांडे, corporate trainer आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके पसंदीदा चैनल civil guru जी में जा हम बात करते हैं completely civil engineers के growth के regarding तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि what is epoxy compound, epoxy compound होता गया है तो epoxy compound एक तरह का polymeric compound है polymeric compound से हम क्या समझते हैं तो polymeric compound होता है group of chemical compound that consists of large molecules of repeating subunits यानि कि एक छोटा unit होता है वो छोटा unit बार बार repeat होने की वज़े से एक large molecule form करता है और उसके group को हम polymer बोलते हैं तो epoxy compound एक तरह का polymeric compound होता है polymer में molecular structure होने की वज़े से इसमें toughness और elasticity के लिए epoxy compound responsible होता है अब आगे देखते हैं epoxy compound को किस तरीके से use किया जाता है तो epoxy compound as a adhesive भी use किया जाता है और as a coating भी use किया जाता है यानि कि इसको हम glue की तरह भी use कर सकते हैं जैसा कि आप pictures में देख सकते हैं या फिर जैसे कि second picture है इसमें flooring दिया हुआ है तो floor में हम एक coat लगा है epoxy compound का यानि कि इसको हम as a coating भी use कर सकते हैं जो epoxy compound होता है इसमें एक chemical पाया जाता है जिसको बोला जाता है epoxide epoxide जो होता है highly reactive molecular compound होता है इसमें क्या होता है कि दो substance को मिला के एक compound बनाया जाता है और वो compound ये दोनों substance को मिलाने के बाद hard हो जाता है या फिर इस compound को हम heat करते हैं बहुत ही ज़्यादा high temperature पे तो वो hard हो जाता है वो ही चीज़ा आपको इस slide में भी बताया गया है compounds get harden either by combining it with other substance और heating it to high temperature तो ये दो तरीके से होता है अब देखते हैं what are the advantages of epoxy compound epoxy compound के क्या क्या advantages होते है तो सबसे पहला जो advantage है वो strength है epoxy compound में strength किस तरीके से आता है epoxy compound एक polymeric structure होता है polymeric structure होने की वज़े से इसमें strength आता है polymeric structure जो होता है वो responsible होता है इसमें remarkable strong bond create करने के लिए ये एक तरह से waterproofing का भी काम करता है और ये withstand कर सकता है बहुत ही ज़्यादा high temperature में भी जो दूसरा advantage है इसका वो होता है compatibility compatibility यानि epoxy compound को हम broad array में use कर सकते हैं इसका जो use होता है ये बहुत ही broad aspect में होता है और जो common adhesive होते हैं उसका जो use होता है वो बहुत ही limited use होता है जो epoxy compound का compatibility का criteria है ये बहुत ही broad aspect में है इसका use बहुत ही ज़्यादा broad aspect में किया जा सकता है ऐसा adhesive और as a coating अब तीसरा advantage देखते हैं तीसरा advantage है speed speed किसके बारे में बोल रहा है तो इसके curing time का speed बताया जा रहा है तो जो अलग-अलग प्रकार के epoxy compound होते हैं उनका अलग-अलग speed होता है curing time का वो set होने में अलग-अलग समय लेते हैं लेकिन कुछ fast acting epoxy compound भी होते हैं जो set हो जाते हैं within an hour तो ये सारे advantages होते हैं epoxy compound के अब देखते हैं इसके क्या-क्या disadvantages होते हैं तो disadvantages में सबसे पहला जो disadvantages का वो होता है complicated application complicated application हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि इसमें दो substance को मिला के एक compound बनाया जाता है और वो compound को mix किया जाता है either by hand और through the application system यानि कि machinery के through भी इसका application किया जाता है या फिर इसको mix करने के लिए हम simply hand का use करते हैं इसलिए इसका application थोड़ा complicated हो जाता है और इसका use जो होता है epoxy compound का use ये properly ventilated space में ही होना चाहिए ये इसलिए बोला जाता है इसमें जो fumes generate होते हैं ये हजाडस होते हैं health के लिए इसमें जो use होता है heating वाला epoxy compound वो heating वाला epoxy compound में fumes बहुत ज़्यादा generate होते हैं जो हमारे lungs के लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं इसलिए इसके लिए ventilated space का जरुवत होता है ventilated space का एक और काम रहता है कि epoxy compound अच्छे से perform करता है जब भी इसको air dried surface मिलता है तो इसलिए ventilated space का जरुवत must है और इसका work हमेशा ventilated space में ही होना चाहिए प्रकार के epoxy resin के बारे में तो जो पहला है वो है heat cured epoxy जैसा कि आप नाम से भी समझ सकते हैं heat cured बोल रहा है यानि कि इस epoxy compound का जब भी use होगा उसमें heat का use भी होगा और ये जो heat cured epoxy होता है ये one part epoxy होता है ये कभी भी construction में इसका use नहीं होता है क्योंकि इसमें जो heat का requirement होता है वो बहुत ज़ादा होता है ये commonly use होता है electronic devices में infrared telescope में medical devices and missile warning system में ये single part epoxy होता है इसमें दो compound को mix करके नहीं बनाया जाता है इसमें एक single compound ही रहता है जिसका हम use heat के जरिए करते हैं इसलिए इसको one part epoxy बोला जाता है अब हम देखते हैं two part epoxy के बारे में ये दूसरा प्रकार का epoxy resin है इसमें दो substance use होते हैं जैसा कि आप इस picture में भी देख सकते हैं जो A compound है A compound आपका resin बोला गया है और B compound को hardener बोला गया है जब इन दोनों को mix करेंगे तभी जाके ये use में आएगा और ये chemical action के जरी हाडन होगा तो इस तरीके का two parts जो epoxy होता है वो किस तरीके से work करता है तो सबसे पहले ये transform होता है ठिक liquid के form में रहता है ये ठिक liquid से transform होता है पुट्टी के form में और उसके बाद जब हम इसका curing करते हैं तो ये hardened substance में convert हो जाता है इस तरीके के epoxy को जब भी हम remove करते हैं माल लिजे dismantle करना है हमको तो remove करने के लिए हम इसको scrap off करते हैं इसका scrapping किस तरीके से किया जाता है तो सबसे पहले इसको soft किया जाता है alcohol या paint thinner यूज़ करके उसके बाद इसको scrap करके हटाया जाता है जब भी हमें epoxy resin को remove करना रहे अब देखते हैं epoxy compound का use क्या क्या होता है construction में तो epoxy compound का जो सबसे पहला use दिया गया है यहाँ पे कि water based epoxy paint water based epoxy paint की तरह ये काम करता है floor में हम paint कर सकते हैं epoxy compound को use करके और ये use होता है quick drying protective coating के लिए और जो इसका use होता है वो होता है flooring work में flooring work में किस तरीके से होता है quartz के साथ combine किया जाता है epoxy chemical को या फिर tiles के साथ combine किया जाता है या फिर किसी भी other materials के साथ जो epoxy chemical के साथ high performance दे decorative flooring बनाने के लिए mainly इसका use किया जाता है जैसा कि यह second picture आप देख सकते हैं इसमें quads की flooring दी गई है epoxy compound में अब हम इसका और भी अलग-अलग uses देखते हैं तो इसका use होता है laminated wood के manufacture करने के लिए जो हम deck wall या फिर roof में use कर सकते हैं जैसा कि picture में आप देख सकते हैं sliding door दिया हुआ है sliding door laminated wood यानि कि इसमें use किया गया है epoxy chemical का lamination का या फिर इसका use किया जाता है high gloss durable coating के लिए indoor और outdoor use के लिए किया जाता है जो बहुती ज़्यादा चमकदार flooring रहता है उसमें इसका use किया जाता है तो इस तरीके से epoxy chemical का construction industry में अलग-अलग जगा application होता है और इसका use होता है तो आज के video में हमने बात किया कि epoxy compound क्या होता है उसके क्या-क्या advantages और disadvantages होते हैं कितने प्रकार के epoxy compound होते हैं और उसका construction industry में किस तरीके से application किया जाता है इन सारे चीजों के बारे में आज के video में हमने बात किया अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, जादा से जादा लोगों को शेर करें और सस्काइब करना मत बुलिएगा दोस्तों और आगे की और इन्फर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए बैल आइकन पे क्लिक करें क्योंकि आपका लाइक करना, शेर करना और सस्काइब करना हमें और भी इन्फर्मेटिव वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेट करता है तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद तब तक के लिए जै हिंग जै वारत Civil Engineers Training Institute अब पहुँच चुका है आपके अपने शहर भिलाई, नागपूर, भोपाल, लखनव, डेल्ली और अब बतना में भी एक खास ओफर के साथ, पे कीजिए 60% fees after your placement अभी कॉल कर ये 911-001234 पर, seats limited है जल्दी कीजिए झाल, तक कीजिए 60%, जल्दी कीजिए 52, तक कीजिए .